हेलो एवरीवन, सभी लोगों का स्वागत है फ्रेंड environment के करंट अफेयर के क्लास में फ्रेंड। और जैसा कि क्लासेस चल रही हैं, आप लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज हम लोग कुछ आगे चर्चा करेंगे कि चर्चा में क्या है इम्पोर्टेंट जो आपके environment and ecology के अंतर्गत। तो लेट्स बिगिन फ्रेंड। और सबसे पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बता दूं फ्रेंड, Unacademy इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और बिल्कुल ज्वाइन करें। और एक्सपेक्टाकुलर है, अनपैरेलल ऑर्गेनाइजेशन है, स्टूडेंट फ्रेंडली है, इनोवेटिव है, बेहतर कंटेंट है और एक ही प्लेटफॉर्म पर फ्रेंड आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, घर बैठे स्मार्टली प्रिपरेशन कर सकते हैं और सिविल सर्विसेज को क्रैक कर सकते हैं। तो बिल्कुल ज्वाइन करें। और आप ज्वाइन करते हैं फ्रेंड तो दो तरह के कोर्स हैं, एक प्लस है, एक आइकॉनिक है, दोनों बेटर है, दोनों अच्छा कोर्स है, बट जो आइकॉनिक है वो ज़्यादा अच्छा है फ्रेंड, क्योंकि इसमें आपको गाइडेंस भी, प्रॉपर गाइडेंस भी आपको प्रोवाइड की जाती है Unacademy की बेस्ट टीम के द्वारा। तो आप इसमें ज्वाइन करते हैं तो डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव टेस्ट होगा, स्ट्रक्चर्ड कोर्स होगा, लिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं आप। Unacademy का ऐप सबसे पहले आप डाउनलोड कर लें फ्रेंड। और ज्वाइन करने पर मेरा टेलीग्राम लिंक सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको सारे मेरे क्लास के नोटिफिकेशन वगैरह मिलते रहेंगे, सारे नोट्स वगैरह बिल्कुल मिलेंगे। मेरे कोड का इस्तेमाल करें फ्रेंड। और ज्वाइन करने पर आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर एक प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं। इतने सारे कोर्सेज चल रहे हैं, सारे कोर्सेज आप कर सकते हैं। और जो फ़ी आपका फ्रेंड है, आप देख सकते हैं Unacademy का जो प्लस की जो फ़ी आपकी है ट्वेल्व, वन ईयर, टू ईयर और थ्री इयर्स की, ये डिस्प्ले हो रही है फ्रेंड। आप मेरा कोड यूज़ करें RKS10, इसमें आपको इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा टेन परसेंट, ठीक है ना। और ऑफलाइन से कंपेयर करेंगे तो काफ़ी कम फीस है फ्रेंड। और इसको आप ईएमआई के थ्रू भी पे कर सकते हैं, केवल थर्टी सेवन हंड्रेड है एक साल के लिए, दो साल करते हैं तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, सिर्फ सत्ताईस सौ पर मंथ आपका लगेगा। और अगर तीन साल करते हैं तो सिर्फ बाईस सौ रुपये आपको पर मंथ देना पड़ेगा। आप सोचो घर बैठे सारी तैयारी कर रहे हो, बेहतरीन। और आइकॉनिक जो आपका फी है फ्रेंड, तो आइकॉनिक के अंतर्गत वन ईयर, टू ईयर और थ्री ईयर का फी आपका है यहाँ पर, इसमें भी आपको टेन परसेंट डिस्काउंट होगा। मेरे कोड का यूज़ करें, इसमें आपको fifty two hundred per month pay करना पड़ेगा वन ईयर में, टू ईयर में फोर थाउजेंड एंड थ्री इयर्स में आपको थर्टी फाइव हंड्रेड पे करना होगा, जिसमें आपको स्टडी के साथ साथ प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा फ्रेंड। ऑप्शनल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो ऑप्शनल में भी आपका फ्रेंड सिक्स मंथ का है, वन ईयर का है, टू ईयर है, क्योंकि ऑप्शनल ही आपको सेलेक्ट करता है फ्रेंड, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ऑप्शनल, इसको बिल्कुल आपको नज़रअंदाज नहीं करना है। इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, मेरे कोड का यूज़ करें। Unacademy कॉम्बैट प्रोग्राम आपका चल रहा है फ्रेंड, तो आई थिंक सब लोग पार्टिसिपेट कर रहे होंगे। नेशनल लेवल पर आपका रैंकिंग होगा और आपका सेल्फ एवोल्यूशन आप ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं फ्रेंड। और ये सब बैचेस जो आपके स्टार्ट हुए हैं फ्रेंड, तो बिल्कुल ज्वाइन करो। ये सब में आपका प्रीलिम का सिलेबस कवर किया जाएगा, टॉप एजुकेटर पार्टिसिपेट करेंगे इसमें, प्रीलिम टेस्ट सीरीज आपका होगा, पीडीएफ है, डाउट क्लियरिंग सेशन है, सारा चीज़ इसमें आपको इसमें इंक्लूड है।
इसमें आपका जैसे एक्सपेडिशन का कोर्स है, इक्कीस के लिए, बाईस के लिए, तेईस के लिए, उस तरह लक्ष्य का आपका है, सिक्स मंथ का है, वन ईयर का है एंड आपका टू ईयर का कोर्स है। इसको बिल्कुल कर सकते हैं। और इसमें आपका, इसमें कॉम्बो Subscription है फ्रेंड। कॉम्बो Subscription के अंतर्गत जो आपका है, इसमें जीएस के साथ आपको ऑप्शनल जो है इसमें काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है वन ईयर में, टू ईयर में और थ्री इयर्स में आप देख सकते हैं। जिस तरह से आपका वन ईयर का अगर आप लेते हैं तो सेवेंटी सेवन थाउजेंड होगा, बट आपको पे करना है no seven zero one five. इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, मेरे कोड का यूज़ करें सिक्स थ्री जीरो नाइन थ्री, मतलब सिक्सटी थ्री थाउजेंड में आपको जीएस एंड ऑप्शनल दोनों मिल रहा है फ्रेंड। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। उसी तरह से आइकोनिक में भी आपका आइकोनिक एक साल का लेते हैं और ऑप्शनल लेते हैं तो इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल रहा है फ्रेंड, तो बिल्कुल ज्वाइन करें। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। तो हम लोग आज बात करने वाले हैं फ्रेंड, जैसा कि बता रहे हैं आपको environment में जो करंट अफेयर आपका है, ये क्लासेस आपकी लंबी चलने वाली है, मतलब क्योंकि ये 2021 के लिए किया जा रहा है फ्रेंड, तो ये पूरा मैं आपको एक साल का environment इकोलॉजी का पूरा करंट आपको कराने वाला हूँ। और साथ में केवल यही नहीं, मंडे ट्यूसडे environment इकोलॉजी करूंगा, वेडनेसडे थर्सडे में आपको इंडियन पॉलिटी करूंगा, फ्राइडे सैटरडे में आपका इंडियन इकोनॉमी में जो करंट डेवलपमेंट है, और संडे को तीन घंटे की मैराथन क्लास आपको मिलने वाली है। तो बहुत मजा आने वाला है फ्रेंड, तो सब लोग बने रहो। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट आपका फ्रेंड है कि वन्य जीव अपराध नियंत्रण bureau, wild life crime control bureau, ठीक है ना। तो ये जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है डब्ल्यू सी सी बी, ठीक है ना, कॉपी पेन लेके बैठेंगे, जो इंपॉर्टेंट लगेगा उसको नोट करेंगे फ्रेंड। तो वन्य जीव अपराध नियंत्रण बोर्ड जो ब्यूरो है W C C B, wild life crime control bureau है फ्रेंड, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। तो यह एक जागरूकता अभियान, ठीक है, ये कर रही है। और इसमें कहना है कि सभी जानवर जो है, जो एनिमल्स हैं, वो अपनी इच्छा से पलायन नहीं करते हैं फ्रेंड। और इसका जो मेन थीम आपका क्या है, मेन थीम है जानवर इच्छा, सभी जानवर इच्छा से पलायन नहीं करते हैं। ये अभियान है किसके द्वारा है, डब्ल्यू सी सी बी के द्वारा। डब्ल्यू सी सी बी क्या है, वन्य जीव अपराध नियंत्रण बोर्ड ब्यूरो, मतलब wild life crime control bureau, जिसे देश भर के प्रमुख विमान पत्तनों पर प्रदर्शित किया जाना है, किया जा रहा है। ठीक है, और इस अभियान का जो उद्देश्य है, उद्देश्य क्या है, एम क्या है, इस अभियान का उद्देश्य है वन्य जीवों की सुरक्षा, ठीक है, और उसका संरक्षण, जो वाइल्ड लाइफ है उनका कंजर्वेशन करना, उनका सिक्योरिटी को ध्यान में रखना, उनका तस्करी स्मगलिंग की रोकथाम करना, ठीक है ना। तो वन्य जीव उत्पादों की मांग में जो कमी हेतु जागरूकता का सृजन करना एवं जन समर्थन प्राप्त करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस अभियान का जो उद्देश्य है फ्रेंड, इस अभियान का उद्देश्य क्या है, जो वाइल्ड लाइफ है उसका, उसकी सुरक्षा करना, उसका कंजर्वेशन करना, उसका जो स्मगलिंग होता है उसको रोकना, और साथ में जो वाइल्ड लाइफ का जो प्रोडक्ट की मांग में कमी हेतु जागरूकता का सृजन करना, ठीक है, और जन समर्थन प्राप्त करना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सबको नोट करते जाएँगे। अभियान का जो प्रथम चरण है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड, अभियान का जो प्रथम चरण है उसमें आपका बाघ है, पेंगोलिन है, स्टार कछुआ है और टोके गेको पर केंद्रित होगा। तो ये पूछा जा सकता है कि जो ये अभियान का चरण, जो फर्स्ट जो स्टेप है उसमें किन किन चीजों को इसमें सम्मिलित किया गया है, ठीक है ना। तो इसमें प्रथम चरण में आपका टाइगर है, टाइगर है, पेंगोलिन है, स्टार टर्टल आपका है और टोके गेको पर आपका केंद्रित होगा। ये जो वन्य जीव अपराध नियंत्रण बोर्ड है, जो सॉरी ब्यूरो है, यह देश में जो संगठित वन्य जीव अपराध से निपटने के लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन के मंत्रालय के तहत एक स्टैट्यूटरी बहु अनुशासनिक मल्टी डिसिप्लिनरी बॉडी है, ठीक है ना। इसका गठन कब किया गया था? तो 2007 में गठन किया गया था। किसके अंतर्गत किया गया? वेरी इंटरेस्टिंग, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में संशोधन के माध्यम से किया गया। वाइल्ड लाइफ जो आपका प्रोटेक्शन एक्ट आपका फ्रेंड है, वाइल्ड लाइफ जो प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसके अंतर्गत संशोधन करके इसको, इसको ऐड किया गया wild, wild life crime control bureau, ठीक है ना। कब किया गया? 2007 में किया गया। किसके अंतर्गत है? तो पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक स्टैट्यूटरी मल्टी डिसिप्लिनरी बॉडी है और 2007 में गठन किया गया। प्रथम चरण में मैंने आपको क्या बताया फ्रेंड कि टाइगर है, पेंगोलिन है, स्टार टर्टल है एंड टोके गेको पर केंद्रित रहेगा, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम लोग बात करेंगे फ्रेंड आपका बॉन कन्वेंशन, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण, ठीक है। ये संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन environment जो प्रोग्राम है उसके convention on the conservation of migratory species of wild animals के पक्षकारों के सम्मेलन की तेरहवीं बैठक कॉप थर्टीन का आयोजन कहाँ किया गया? गांधीनगर भारत में किया गया। कहाँ किया गया फ्रेंड? गांधीनगर भारत में है सो इसका सम्मेलन किया गया।
और भारत को आधिकारिक तौर पर, भारत को आधिकारिक तौर पर आगामी तीन वर्षों के लिए, मतलब 2023 तक के लिए, 2023 तक के लिए इसकी अध्यक्षता का दायित्व जो है वो भारत को दिया गया है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। और इस कन्वेंशन के इतिहास में कॉप थर्टीन जो आपका है ये अब तक का सबसे बड़ा सम्मेलन है, ठीक है ना। तो ये आपका कॉप मतलब क्या होता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है। तो बॉन कन्वेंशन जो आपका फ्रेंड है, कॉप थर्टीन जो आपका है, ये अब तक का सबसे बड़ा सम्मेलन है और इसको ध्यान रखिएगा 2023 तक के लिए भारत जो है इसकी अध्यक्षता करेगा माइग्रेटरी स्पेसीज के संदर्भ में। इस श्रृंखला का समापन जो है अक्टूबर में चाइना में आयोजित होने वाले संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन के रूप में होगा फ्रेंड। और थीम क्या है, तो जो माइग्रेटरी स्पेसीज है, प्रवासी प्रजातियां इस ग्रह को जोड़ती हैं और हम एक साथ घर आने पर उनका स्वागत करते हैं, ये थीम है, ये ध्यान रखिएगा। ये थीम है आपका बॉन कन्वेंशन का, इसको नोट कर लीजिएगा, सारा पीडीएफ भी आपको मैं अवेलेबल करा दूंगा। तो प्रवासी प्रजातियां जो हैं, माइग्रेटरी स्पेसीज जो है इस ग्रह को जोड़ती हैं और हम एक साथ घर आने पर उनका स्वागत करते हैं। तो ये इसका क्या है, थीम है, इसका थीम लाइन है, ठीक है ना। लोगो जो आपका फ्रेंड है, तो लोगो जो है कोल्लम या दक्षिण भारत की एक पारंपरिक कला है कोल्लम, इसे भारत में प्रमुख प्रवासी प्रजातियों को निरूपित करने हेतु प्रयोग किया गया है। तो लोगो, लोगो जो आपका है कोल्लम है, या दक्षिण भारत की एक पारंपरिक कला है, ठीक है। तो भारत में प्रमुख जो प्रवासी प्रजातियों को इंडिकेट करने के लिए इसका प्रयोग किया गया है फ्रेंड। और शुभंकर जो आपका है इसका फ्रेंड, शुभंकर जो आपका है, तो शुभंकर में आपका मस्कट गीबी अर्थात द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है ना। तो इसका जो क्या है, इसका शुभंकर क्या है फ्रेंड इसका, तो द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है। क्या है, द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। मैं आपको बता चुका हूं ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में, ठीक है, ऑलरेडी आपको बता चुका हूं फ्रेंड, तो ध्यान रखिएगा। और यह प्रथम सीएमएस कॉप था जिसका उद्घाटन मेजबान देश की सरकार प्रमुख के द्वारा किया गया, ये भी काफी ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट है। और गांधीनगर घोषणा पत्र का अंगीकरण किया गया, इसमें यह व्यवस्था की गई कि जो प्रवासी प्रजातियां हैं और जो इकोलॉजिकल कनेक्टिविटी की अवधारणा को 2020 के पश्चात वैश्विक जैव विविधता ढांचा के अंतर्गत एकीकृत एवं प्राथमिकता प्रदान की जाए। मतलब ग्लोबल बायोडायवर्सिटी जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, उसके अंतर्गत इसको पूरा एकीकृत किया जाए और इसको प्रायोरिटी दिया जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बॉन कन्वेंशन ध्यान रखिएगा। और सीएमएस जो आपका फ्रेंड है, मैं आपको ऑलरेडी सीएमएस के बारे में बता चुका हूं, ठीक है।
तो सीएमएस जो आपका है फ्रेंड, कुल मिलाकर सीएमएस मतलब क्या हो गया, कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीशीज विश्व का एकमात्र ऐसा व्यापक समझौता है जिसकी शुरुआत विशेष रूप से प्रवासी जीवों माइग्रेटरी स्पीशीज के संरक्षण के लिए की गई है। तो यहाँ पे प्रश्न बनता है कि सीएमएस क्या है, तो प्रवासी जीवों के लिए क्या है, प्रवासी जीवों के लिए एक संरक्षण करने के लिए एक संगठन किया बनाया गया है। और सीएमएस के पक्षकारों की जो तेरहवीं बैठक में भारतीय पक्षियों की स्थिति पर रिपोर्ट 2020 जारी की गई है, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका। भारत में करीब करीब 101 प्रजातियां हैं, भारत में करीब करीब 101 प्रजातियां हैं जो हाई कंजर्वेशन कंसर्न श्रेणी में लिस्टेड। कितनी है फ्रेंड? तो भारत में करीब करीब 101 स्पेसीज हैं जो हाई कंजर्वेशन कंसर्न श्रेणी में लिस्टेड है। और 1980 के दशक के शुरुआत में जो भारतीय गिद्ध हैं, भारतीय गिद्धों की आबादी में काफी ज्यादा गिरावट हुई थी फ्रेंड। और ये ऑलरेडी मैंने कितनी बार आपको बता रखा है कि यह गिरावट जो है डाइक्लोफेनेक नामक एक दवा के कारण हुआ था फ्रेंड, जो एक पेन किलर था और जो मवेशी लोगों को दिया जाता था। और जब ये मवेशी मरते थे तो इन मवेशियों की जो मांस खाते थे गिद्ध लोग, तो उनमें है सो ये चला जाता था, जिसको बायोमैग्निफिकेशन कहते हैं। जिसके कारण काफी ज्यादा क्वांटिटी बढ़ जाती थी गिद्धों में और उनका वो, वो है सो मर जाते थे। तो ये इस पर बैन कर दिया गया है इस दवा पे, डाइक्लोफेनेक नामक एक दवा के कारण। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ फ्रेंड, आपको पता होगा। और भारत में जो बस्टर्ड की जो प्रजातियां हैं वो चार प्रजातियां पाई जाती हैं। भारत में बस्टर्ड की जो प्रजातियां हैं कौन कौन है फ्रेंड? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, उसके बाद आपका मैकेन बस्टर्ड है, आपके बाद लेजर फ्लोरिकन है, लेजर फ्लोरिकन है और बंगाल फ्लोरिकन है। तो आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड, इंडियन बस्टर्ड और मैकेन बस्टर्ड है और लेजर फ्लोरिकन है और बंगाल फ्लोरिकन है। 319 प्रजातियां जो हैं वो मॉडरेट कंजर्वेशन कंसर्न में है, लिस्टेड हैं, जबकि 442 प्रजातियां जो हैं वो लो कंजर्वेशन कंसर्न श्रेणी में शामिल है। तो ध्यान रखिएगा, बॉन कन्वेंशन सब कुछ नोट करते चले जाएं फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे संरक्षित क्षेत्र के बारे में बात करेंगे फ्रेंड, ठीक है ना। तो संरक्षित क्षेत्र के बारे में हम लोग इस पर बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसमें जैसे कि आपका वन जीव अभ्यारण्य है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्या बोलेंगे इसको friend? Wild life sanctuary, wild life sanctuary बोलेंगे इसको। और वन्य जीव संरक्षण जो आपका फ्रेंड है, तो इसके अंतर्गत हम लोग इसमें क्या-क्या चीजें हैं इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। और हम्म बिल्कुल, तो इसके अंतर्गत जैसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 मैं आपको बता चुका हूं फ्रेंड, ठीक है ना। वन जीवन अभ्यारण्य जो आपका है, तो कुछ इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड है, एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, सब नोट करते चलें। वन जीव संरक्षण अधिनियम मैं आपको बता चुका हूँ 72। और राज्य सरकार को कुछ क्षेत्रों को वन जीवन अभ्यारण्य घोषित करने का अधिकार प्रदान किया, किसको किया गया है? स्टेट गवर्नमेंट को किया गया है फ्रेंड, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट को ये अधिकार दिया गया है कि ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित कर सकता है। और भारत में 500 से अधिक, लगभग 543 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। कितना है? इसको एक बार एग्जामिनेशन से पहले एक बार चेक करके जाना एग्जाम में। जो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका फ्रेंड है वो करीब करीब कितना है? 543 है लगभग। तो जब भी एग्जाम में सब अगर नया कुछ आया होगा तो देख लीजिएगा। राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान है फ्रेंड, इसमें क्या होता है, जो संरक्षण उद्देश्यों के लिए राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना की जाती है, ठीक है ना। और ये जो आपका होता है फ्रेंड कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है फ्रेंड, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है उसके संरक्षण की तुलना में ये ज्यादा संरक्ष-, ज्यादा संरक्षित होता है, जो नेशनल पार्क है। अगर पूछा जाएगा कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और आपका नेशनल पार्क है, तो नेशनल पार्क ज्यादा संरक्षित होता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के कंपेयर में। और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 राज्य सरकार को कुछ क्षेत्रों को राष्ट्रीय उद्यान घोषित करने का अधिकार भी प्रदान करता है, ठीक है ना। और भारत में करीब करीब 100 से अधिक, लगभग 104 105 जो है वो क्या है, नेशनल पार्क। कितना है? 104 105, कहीं पर 105 मिलता है, कहीं पर आपका 104 मिलता है। तो इसको आप एक बार चेक कर लेना फ्रेंड, और जब भी एग्जामिनेशन देने से पहले इसको चेक करेंगे। उसके बाद आपका सामुदायिक रिजर्व है आपका फ्रेंड। सामुदायिक रिजर्व क्या है? यह संरक्षित क्षेत्रों की एक श्रेणी है। जैसे आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नेशनल पार्क है, एक सामुदायिक रिजर्व है, जिसे क्या बोलते हैं, ये वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम 2002 के तहत इसका प्रावधान किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट, बिल्कुल कब कलम पेन उठाएँ, पेन कॉपी में लिखें इसको कि ये जो संरक्षित क्षेत्र है उसमें एक रेंज है, श्रेणी है, और 2002 में आपका संशोधन किया गया था वन्य जीव संरक्षण संशोधन अधिनियम, उसके तहत इसका प्रावधान किया गया, प्रोविजन किया गया। और राज्य सरकार, केंद्र सरकार और स्थानीय समुदायों, मतलब state government, state government, central government, ठीक है ना, और आपका लोकल कम्युनिटीज, ठीक है ना, लोकल कम्युनिटीज जो आपका है, समुदायों के साथ परामर्श करने के पश्चात किसी भी क्षेत्र को सामुदायिक या संरक्षण रिजर्व घोषित कर सकती है, ठीक है ना। मतलब स्टेट गवर्नमेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट से बात करके, लोकल कम्युनिटी से बात करके किसी भी क्षेत्र को सामुदायिक या संरक्षण रिजर्व घोषित कर सकती है। और वर्तमान में भारत में एक सौ सात सत्ताईस सामुदायिक रिजर्व है। कितना है? भारत में एक सौ सत्ताईस सामुदायिक रिजर्व है। और इनकी संख्या कहाँ पर सबसे ज्यादा है? तो इनकी संख्या सबसे ज्यादा अगर कहाँ पर है फ्रेंड, तो मेघालय में है। कहाँ पर आपका है? मेघालय में है। तो ये इसको ध्यान रखिएगा आप लोग।
बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है फ्रेंड, बायोस्फीयर रिजर्व है। तो बायोस्फीयर रिजर्व जो आपका है ये यूनेस्को द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय पदनाम है। प्रश्न पूछा सकता है कि किसके द्वारा ये नाम दिया गया है, तो बायोस्फीयर रिजर्व तो ये यूनेस्को के द्वारा दिया गया है, एक अंतर्राष्ट्रीय पदनाम है फ्रेंड बायोस्फीयर रिजर्व। और एक बायोस्फीयर रिजर्व को संरक्षण के अनुसार इसमें मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, कोर होता है, बफर क्षेत्र होता है और संक्रमण क्षेत्र में विभाजित किया जाता है, ठीक है ना। तो एक आपका कोर होता है फ्रेंड, एक आपका ट्रांजिशन क्षेत्र होता है और एक आपका क्या होता है, बफर क्षेत्र होता है। तो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका है। भारत में भी वर्तमान में कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं, तो करीब 18 बायोस्फीयर रिजर्व है। कितने हैं बायोस्फीयर रिजर्व जो आप कितने हैं फ्रेंड, 18 बायोस्फीयर रिजर्व है। तो बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये किसके द्वारा दिया गया है फ्रेंड, तो यूनेस्को के द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय पदनाम है। और बायोस्फीयर रिजर्व में संरक्षण में कोर एरिया होता है, बफर होता है, संक्रमण क्षेत्र होता है। इसकी क्या विशेषताएं होती है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं फ्रेंड। और 18 बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आपका है टाइगर रिजर्व। टाइगर रिजर्व में क्या होता है फ्रेंड, तो बाघों की रक्षा करने के लिए, टाइगर की रक्षा करने के लिए आपका राष्ट्रीय उद्यान या वन्य जीव अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व के रूप में नामित किया जा सकता है। मतलब जो नेशनल पार्क है, जो नेशनल पार्क है और जो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है ना, तो ये दोनों में से क्या है, ये टाइगर के रूप में क्या किया सकता है, नामित किया सकता है। और ये प्रोजेक्ट टाइगर द्वारा नियंत्रित होते हैं। किसके द्वारा कंट्रोल होता है ये, प्रोजेक्ट टाइगर द्वारा कंट्रोल होता है। और जिसका प्रबंधन कौन करता है फ्रेंड, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। कितनी बार इसको बताया, national tiger conservation authority NTCA के द्वारा इसका नियंत्रित किया जाता है, इसको कंट्रोल किया जाता है। वर्तमान में देश में करीब करीब 50 टाइगर रिजर्व है, ठीक है ना। वर्तमान में देश में कितने हैं, तो 50 टाइगर रिजर्व हैं, तो इनको अच्छे तरीके से देखना है। उसके बाद फिर आपका बर्ड सेंचुरी होता है फ्रेंड, पक्षी अभ्यारण्य होता है। पक्षी अभ्यारण्य जो होता है ये प्राकृतिक क्षेत्र होता है, नेचुरल एरिया होता है। और भारत में करीब करीब 70 से अधिक जो है वो बर्ड सेंचुरी है। कितना आपका फ्रेंड है, करीब करीब 70 जो आपका है वो आपका बर्ड सेंचुरी है, तो इसको ध्यान रखना है। उसके बाद फिर आपका है प्राकृतिक संरक्षण क्षेत्र है, जैसे राष्ट्रीय हरित अधिकरण, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, इसकी स्थापना कब की गई थी मेरे भाई, 2010 में, खूब बताया हूं इसको। तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण द्वारा यह आकलन करने के लिए एक नई समिति का गठन किया गया, प्राकृतिक संरक्षण क्षेत्र। इन क्षेत्रों में जो वाणिज्यिक है, जो आवासीय है, पर्यटन है और अन्य संपदा उद्देश्यों के लिए निर्माण कार्य पूर्णतः प्रतिबंधित होते हैं, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है आपको।
संरक्षित विशेष कृषि क्षेत्र है, संरक्षित विशेष कृषि क्षेत्र। और तमिलनाडु ने यह घोषणा किया है कि राज्य के चावल का कटोरा के रूप में जो विख्यात कावेरी डेल्टा क्षेत्र में तेल के अन्वेषण संबंधी जो परियोजनाओं के संचालन को रोकने के लिए उसको एक संरक्षण किया गया और विशेष कृषि क्षेत्र घोषित किया गया, किया जाएगा, ठीक है। तो कावेरी डेल्टा जो है वहां पर आपका राइस का प्रोडक्शन काफी ज्यादा होता है फ्रेंड, तो वहां पर आपका जो महाद्वीपीय मग्न तट वगैरह जो क्षेत्र है वहां पर तेल का जो है ऑयल फील्ड भी आपका है, तो उसमें इसको एग्रीकल्चर लैंड इसको घोषित किया गया है। टाइगर रिजर्व और वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा। टाइगर रिजर्व कुछ चर्चा में बने हुए हैं, उसके बारे में आपको बता दें। टाइगर रिजर्व या जो टाइगर रिजर्व है और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है काफी चर्चा में बने हैं। जैसे नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व काफी चर्चा में है। आंध्र प्रदेश के नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, ठीक है, में बाघों की संख्या में वृद्धि हुई है, ठीक है, ये आपका चर्चा में है फ्रेंड। और ये जो आपका है फ्रेंड, तो इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट है। दूसरा आपका है कि हम्म, और ये करीब करीब अड़तीस सौ वर्ग किलोमीटर में आपका ये विस्तार विस्तार है इसका आपका नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। और अगला आपका है अटापका पक्षी अभ्यारण्य। अटापका जो बर्ड सेंचुरी है ये आपका कोलेरू झील में अटापका बर्ड सेंचुरी दो प्रवासी पक्षी प्रजातियों ग्रे पेलिकन, क्या नाम है, ग्रे पेलिकन और पेंटेड स्ट्रॉक्स के लिए एक सुरक्षित प्रजनन स्थल बन गया है। कौन सा आपका फ्रेंड है कि कोलेरू लेक में, कोलेरू लेक आपका मैं बता चुका हूं आपको इंडियन ज्योग्राफी वगैरह में, तो ग्रे पेलिकन और पेंटेड स्ट्रॉक्स, पेंटेड स्ट्रॉक्स के लिए क्या है, एक सुरक्षित प्रजनन स्थल बना हुआ है। तो अटापका बर्ड सेंचुरी जो है दो माइग्रेटरी बर्ड स्पेसीज के लिए, जिसका नाम क्या है, ग्रे पेलिकन और आपका पेंटेड स्ट्रॉक्स के लिए क्या है, एक सुरक्षित प्रजनन स्थल है। और यह एक वेरी इंटरेस्टिंग है, एक रामसर स्थल है। रामसर स्थल क्या होता है फ्रेंड, मैं ऑलरेडी आपको अच्छे तरीके से बता चुका हूं, ध्यान रखिएगा। अगला हम लोग बात करेंगे नलबान पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है, नलबान बर्ड सेंचुरी, नलबान द्वीप जो है ये चिल्का झील आपको पता है जो एक रामसर स्थल के रूप में आर्द्र भूमि का कोर क्षेत्र है, ठीक है। तो ये चर्चा में आपका बना हुआ है फ्रेंड नलबान पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है। और ये भी एक रामसर स्थल है। उसका टैली घाटी वर्ल्ड वन्य जीव अभ्यारण्य, टैली घाटी tally valley wild life sanctuary जो आपका है, ये ट्रैकेसियम एपेट्री नामक सर्प की एक नई विषहीन प्रजाति की खोज की गई है, ठीक है ना। क्या नाम है, ट्रैकेसियम एपेट्री नामक जो स्नेक है उसकी एक जो प्रजाति की खोज की गई है फ्रेंड, जो पॉइजनलेस है। तो ये इंपॉर्टेंट आपका है।
नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान काफी बार पूछा गया है और इस पर नोट करते जाओ। नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, वेरी इंटरेस्टिंग, भारत का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, इसको नोट कर लो। यह बिग कैट की चार प्रजातियां हैं, लो लेपर्ड, ठीक है, हिम तेंदुओ आपका फ्रेंड जो ये इंपॉर्टेंट है, तो इसमें ध्यान, स्नो लेपर्ड है फ्रेंड, ठीक है ना, स्नो लेपर्ड है और हिम तेंदुआ, क्लाउड लेपर्ड है, कॉमन लेपर्ड है और बाघ का पर्यावास स्थल है। तो नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान जो आपका फ्रेंड है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ पर है? तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ पर आपका फ्रेंड? अरुणाचल प्रदेश में है। और ये आपका हिमालयन बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट है, ठीक है ना, हिमालयन बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट के अंतर्गत है, हॉटस्पॉट के अंतर्गत है फ्रेंड, ठीक है ना, तो इसको ध्यान रखना है। और ये अरुणाचल प्रदेश में है और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है ना। और यहाँ पर बिग कैट की जो चार प्रजातियां हैं आपका snow leopard, cloud clouded leopard, common leopard और बाघ का जो है ये हैबिटेड एरिया है। उसके बाद एक चर्चा में आपका है फ्रेंड आपका बांधवगढ़ आरक्षित वन। क्या है? बांधवगढ़ आरक्षित वन जो है, बांधवगढ़ आरक्षित वन कहाँ पर है? मतलब बांधवगढ़ रिजर्व फॉरेस्ट, ठीक है ना, बांधवगढ़ रिजर्व फॉरेस्ट, क्लियर है ना। तो मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ आरक्षित वन क्षेत्र में क्या है, हाथियों की एक कॉलोनी जो है वो देखने को मिली है। और ये मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में, कहाँ पर? मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में विंध्यन हिल में ये आपका एक्सटेंडेड है, मतलब विस्तारित है। और 1968 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया। कब किया गया? 1968 में इसको नेशनल पार्क घोषित किया गया और 1993 में इसे टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया। याद रखिएगा फ्रेंड कि जो बांधवगढ़ जो आरक्षित वन है, ये यहाँ पर एक हाथियों की जो कॉलोनी पूरा देखने को मिला है, मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में है, विंध्यन हिल में है। और 1968 में इसको नेशनल पार्क बताया गया, मतलब घोषित किया गया, और 93 में इसको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, ठीक है। उसके बाद फिर आपका फ्रेंड एक इंपॉर्टेंट है नौरादेही अभ्यारण्य। क्या है? नौरादेही सेंचुरी जो आपका है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। नर्मदा और गंगा नदी बेसिनों में विस्तारित है, ठीक है, क्लियर है। और यह जो है यह अफ्रीका से भारत में चीतों को आपका री इंट्रोड्यूस करने हेतु भी एक संभावित स्थल है, ठीक है ना। लेकिन वहां पर आपका किया गया मध्य प्रदेश में फ्रेंड। और वन विहार राष्ट्रीय उद्यान जो आपका है, यह भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर है ये? भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ के प्राकृतिक पर्याप्त हैबिटेट में, नेचुरल हैबिटेट में विभिन्न प्रकार के जो शाकाहारी हैं और मांसाहारी को चिड़ियाघर प्रबंधन की आधुनिक अवधारणा के रूप में इसको मैनेज किया गया है, ये ध्यान रखिएगा। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो आपका है कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के दक्षिण में सतपुड़ा भू क्षेत्र पर स्थित है ये। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में तीन संरक्षित क्षेत्र शामिल है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, बोरी अभ्यारण्य और पंचमढ़ी वन जीवन अभ्यारण्य। तो ये ध्यान रखिएगा, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो है, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के दक्षिण में सतपुड़ा भू क्षेत्र पर स्थित है। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में तीन आपका प्रोटेक्टेड एरिया है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, Satpura national park, Bori sanctuary and Pachmarhi wild life sanctuary. तो इसको ध्यान रखना है। पापी कोंडा राष्ट्रीय उद्यान आपका फ्रेंड है, एक बहुत इंपॉर्टेंट है। पापी कोंडा जो राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका आंध्र प्रदेश में, ये आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी और पश्चिमी गोदावरी जिले, ये दो जिले हैं आंध्र प्रदेश में, पूर्वी गोदावरी और पश्चिमी गोदावरी जिलों तथा तेलंगाना के खम्म जिले में स्थित है। किसमें है? तेलंगाना के खम्मम जिले में, ठीक है ना। तेलंगाना के ये खम्मम जिले में फ्रेंड, तेलंगाना पहले आंध्र प्रदेश में ही था, अब बस वो अलग हो गया है तेलंगाना। और काफी चर्चा में भी था अभी हैदराबाद और तेलंगाना का जो क्षेत्र था फ्लैश फ्लड के रूप में, अर्बन फ्लड भी बोलते हैं, अर्बन फ्लड के रूप में काफी चर्चा में रहा 2020 में। तो इसको मैंने राष्ट्रीय डिजास्टर मैनेजमेंट में काफी डिटेल में बताया था फ्रेंड। अमराबाद टाइगर रिजर्व मैंने आपको ऑलरेडी बता चुके हैं फ्रेंड कि तेलंगाना की नल्ला मल्लाई पहाड़ी में स्थित है और देश के सबसे बड़े बाघ रिजर्व में से एक है, ठीक है। दूसरे नंबर पर है, पहला जो आपका है नागार्जुन है और दूसरे नंबर पे अमराबाद टाइगर रिजर्व है। यहाँ पर चेंचू ट्राइब्स पाए जाते हैं, चेंचू जनजाति भी बचाया बताया मैंने। और 2017 में माउस डियर की इंडेंजर्ड प्रजाति को यहाँ पर क्या किया गया, री इंट्रोड्यूस किया गया है, ठीक है। तो ये कंवल टाइगर रिजर्व जो आपका है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, कंवल टाइगर रिजर्व। तो कंवल टाइगर रिजर्व जो है ये तेलंगाना में सिंहाद्री पर्वत श्रृंखला के में आपका है और इसमें आपका फ्रेंड गोदावरी, ठीक है ना, इसमें आपका गोदावरी और कदम नदियां, गोदावरी और कदम नदियां इस अभ्यारण्य के दक्षिण में क्या होती है, फ्लो करती है, प्रवाहित होती है। और उसके बाद फिर आपका है महादयी वन्य जीवन अभ्यारण्य। क्या है? महादयी वन जीवन अभ्यारण्य। ये रॉयल बंगाल टाइगर की उपस्थिति के कारण इसे प्रोजेक्ट टाइगर के अधीन टाइगर रिजर्व में परिवर्तित करने का प्रस्ताव रखा गया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी चीजें मैंने आज आपको बताया फ्रेंड, और ये क्लासेस जो आपकी चल रही हैं, तो पूरे जो एक साल का जो करंट होगा मैं बेहतरीन तरीके से बहुत सारी चीजें और भी आपकी हैं, मैं भी आपको एक एक करके सब बताते चलूंगा, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा।
बांदीपुर टाइगर रिजर्व है, तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व में आपका है, आपका ये कर्नाटक में स्थित है। कहाँ पर है फ्रेंड? ये कर्नाटक में है बांदीपुर टाइगर रिजर्व, और यह नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है। क्या है ये? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का ये हिस्सा है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है तो काफी चर्चा में है, मैंने पहले ही बताया। ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसकी उत्तरी सीमा को बनाती है, और यहाँ पर एक सींग वाले गेंडे कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है, आईएएस पीसीएस कोई भी एग्जाम है, देखो कोई भी एग्जाम दे रहे हो जीएस में तो पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी environment And Ecology पे आपको जबरदस्त कमांड चाहिए फ्रेंड। UPSC में भी देखो तो आपका 100 क्वेश्चन में से आपका अगर ज्योग्राफी इसमें मिला दो तो कम से कम 25-26 क्वेश्चन पर्यावरण से पूछे जाते हैं, तो खूब अच्छे तरीके से कमांड करो इसमें। तो एक सींग वाले जो गेंडे के साथ साथ हाथियां, wild life, wild water buffalo, swamp deer का भी यहाँ पर हैबिटेट है, और 1985 में इसके यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया। 1985 में इसको यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया और वर्ष 2006 में इसे टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया। तो 1985 में इसको यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया और वर्ष 2006 में इसे टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान किया गया था। तो ये ध्यान रखिएगा, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड आपका। अब हम लोग बात करेंगे जैसे आईयूसीएन जो स्टेटस है और रेड लिस्ट है, इसमें काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आईयूसीएन के बारे में हम लोग बताएंगे फ्रेंड आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से इस पर आईयूसीएन जो आपका है, तो इन सब चीजों पर काफी चर्चा बना रहता है और इससे प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड, तो इसको अच्छे तरीके से करेंगे हम लोग। तो ऑलरेडी मैंने पहले बता रखा है आईयूसीएन जो आपका हो गया इसके अंतर्गत, और रेड लिस्ट मतलब लाल किताब, रेड डाटा बुक जो आपका होता है, तो आपका क्या होता है एक्सटिंक्ट, ठीक है। एक्सटिंक्ट में क्या हो गया आपका, यह उन प्रजातियों पर लागू होता है फ्रेंड जिसके अंतिम सदस्य की मृत्यु हो चुकी है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, एक्सटिंक्ट, ठीक है ना। एक्सटिंक्ट मतलब क्या हो गया कि ये मतलब जो इसका अंतिम सदस्य था वो भी ऐसो मर चुका है, उसकी मृत्यु हो चुकी है, उसको क्या बोलेंगे, विलुप्त हो चुका है। जैसे आपका चीता के संदर्भ में था, ठीक है ना। एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, ठीक है, क्या बोलेंगे, एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड. इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड, तो एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड का मतलब क्या हो गया, जिनके सदस्य जो हैं केवल कैपिटल या कृत्रिम रूप से आबादी के रूप में अपनी ऐतिहासिक भौगोलिक सीमा के बाहर अस्तित्व में बने हुए हैं, ठीक है ना। मतलब कहने का अर्थ क्या है फ्रेंड आपका कि जो एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड जिनके सदस्य जो हैं कैपिटल या कृत्रिम रूप से समर्थित आबादी के रूप में अपनी ऐतिहासिक भौगोलिक सीमा के बाहर, मतलब कहीं पर जो मेन उनका जो लोकल एरिया था जहां के थे वहां पर नहीं, कहीं पर हैं थोड़े, मतलब बिल्कुल अपने वाइल्ड में नहीं है, कहीं पर एक्स सिटू कंजर्वेशन में है, तो उनको हम लोग बोल सकते हैं। अगला आपका है friend critically endangered. Critically endangered में क्या होता है कि दस वर्षों में आबादी में 80 से, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करते चलिएगा, जिसके विगत 10 वर्षों में आबादी में 80 से 90 परसेंट का गिरावट अगर हुआ है, ठीक है, और विलुप्त होने का बहुत ज्यादा खतरा है, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे? क्रिटिकली इंडेंजर्ड। क्या बोलेंगे? क्रिटिकली इंडेंजर्ड बोलेंगे। इंडेंजर्ड क्या होता है फ्रेंड? कि 10 वर्षों में आबादी में 50 से 70 परसेंट अगर गिरावट अगर हुई है और विलुप्त होने का इसको खतरा है यहाँ पर, इसको क्या बोलेंगे? इंडेंजर्ड बोलेंगे। तो ये क्लासिफिकेशन किया गया है। वल्नरेबल क्या होता है? जो 10 वर्षों में आबादी में 30 से 50 परसेंट की गिरावट अगर हुई है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे फ्रेंड? उसको हम लोग बोलेंगे वल्नरेबल बोलेंगे। तो ये क्लासिफिकेशन है। नियर थ्रेटन का मतलब क्या होता है? यह उन प्रजातियों पर लागू होता है जिनके विलुप्त होने का खतरा है या निकट भविष्य में खतरे की स्थिति से मतलब इसको हो सकता है, तो क्या बोलेंगे इसको? नियर थ्रेटन बोलते हैं। लिस्ट कंसर्न का मतलब क्या होता है फ्रेंड? जिनकी आबादी मतलब सतर्कता पूर्वक किए गए मूल्यांकन के पश्चात व्यापक और प्रचुर रूप में विद्यमान है, मतलब जिनकी आबादी जो है प्रचुर मात्रा में उनको कोई खतरा नहीं है, लिस्ट कंसर्न है मतलब वो विलुप्त होने में कोई खतरा नहीं उसको, तो क्या बोलेंगे? लिस्ट कंसर्न बोलेंगे। और डेटा डिफिशियंट क्या होता है फ्रेंड? कि यह प्रजातियों की ऐसी स्थिति को बताता है कि जिसको विलुप्त होने के जोखिम पे उसका आंकड़ा का अभाव होता है, ठीक है ना, डेटा का क्या होता है? अभाव होता है। और नॉट इवेल्युएटेड का मतलब क्या होता है कि विज्ञान द्वारा वर्णित किसी प्रजाति को शामिल किया जाता है किंतु इनका आईयूसीएन द्वारा कोई मूल्यांकन नहीं किया गया, तो इसका मतलब क्या होता है? नॉट इवेल्युएटेड होता है। तो ये जो आईयूसीएन का जो आपका फ्रेंड है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्या होता है? एक्सटिंक्ट हो गया, मतलब विलुप्त हो चुका है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहला क्या हो गया? एक्सटिंक्ट मतलब विलुप्त हो चुका है, अंतिम सदस्य की मृत्यु हो चुकी है। दूसरा क्या होता है? एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड मतलब खुले में नहीं है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड मतलब क्या हो गया? 80-90 परसेंट जो है गिरावट हो गया है 10 वर्षों में, और इंडेंजर्ड क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो जाएगा। इंडेंजर्ड का मतलब क्या होता है फ्रेंड? जो 10 वर्षों में 50 से 70 परसेंट तक उसकी जो प्रजाति की जो है गिर चुका है, ठीक है, और 250 से भी कम उसकी आबादी बनी हुई है। इंडेंजर्ड का मतलब क्या होता है कि 50 से वल्नरेबल का मतलब क्या होता है फ्रेंड कि 30 से 50 परसेंट इसकी आबादी जो है वो गिरी है और 1000 इसकी आबादी जो है बनी हुई है। नियर थ्रेटन का मतलब क्या होता है? तो इस तरह से ये पूरा क्लासिफिकेशन किया गया है, इसको अच्छे तरीके से याद रखिएगा, ठीक है ना। और भारत में जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ये भी पूछा जाता है फ्रेंड, इसको एक बार देख लीजिए, इतना याद करना बहुत मुश्किल है, मैं पीडीएफ दे दूंगा, ध्यान रखिएगा केवल कि इसमें जो मुख्य रूप से कौन-कौन से इसमें आपके हैं। तो जैसे भारत में अगर क्रिटिकली एंडेंजर्ड में देखा जाएगा तो अंडमान व्हाइट है, ठीक है, चूहा, लार्ज आपका रॉक हेड, एलवीरा रेट है, गिलहरी है, नाम दफा फ्लाइंग स्क्वायरल, तो ये सब चीजें हैं, ये सब कुछ कुछ चीजें हैं, इसको ध्यान रखिएगा। ये सब मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा फ्रेंड, इसको क्या बताऊं <coughs> सॉरी। तो इन सब चीजों को, ये सब चीजों को आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। और इतना इस टॉपिक को कंप्लीट हो गया फ्रेंड, और हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ आएंगे, क्योंकि ये लगातार चलने वाला है। मैंने बताया मंडे ट्यूसडे जो आपका होगा environment होगा, और वेडनेसडे थर्सडे आपका पॉलिटी होगा, और फ्राइडे सैटरडे इकोनॉमी होगा, और संडे को तीन घंटा मैराथन होने वाला है, किसी एक विषय पर लेके आएंगे, ठीक है। तो मेरा जो कोड है फ्रेंड RKS10 है, मेरे कोड का इस्तेमाल करें, मेरे टेलीग्राम लिंक को सब्सक्राइब कर लें, प्लस है आइकॉनिक है, दोनों में से किसी में एडमिशन लें, बट आइकॉनिक बेस्ट है क्योंकि इसमें स्टडी के साथ आपको प्रॉपर गाइडेंस भी दी जाएगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें, ईएमआई वगैरह के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं, मेरे कोड का इस्तेमाल करें फ्रेंड, आपको बिल्कुल निराशा नहीं होगी, बेहतरीन गाइडेंस आपको प्रोवाइड करूंगा। एक लंबा अनुभव रहा है, ठीक है, काफ़ी लोगों का सिलेक्शन हुआ है मेरे गाइडेंस में, तो बिल्कुल आप ज्वाइन करें मेरे कोड के साथ, ठीक है फ्रेंड। तो ऑल द बेस्ट, और फिर मिलते हैं शाम को पाँच बजे, डेली मिलते हैं शाम को पाँच बजे नए टॉपिक के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। Okay friend, okay bye, see you, all the best and take care.